हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे स्लीव का बहुत ही ट्रेंडिंग डिज़ाइन। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना स्लीव को बनाने के लिए जो बाजू का बॉर्डर होता है ना, उसको यहाँ से हम कट करके निकाल लिए आप देख सकते हैं। और जितना चौड़ा आपका बॉर्डर है ना, उस बॉर्डर को माइनस करके जितने लंबाई में आपको स्लीव बनाना है, उसमें से आपको बॉर्डर को माइनस कर लेना है। और जो लंबाई बच रहा है उसमें एक इंच प्लस करके पेपर के ऊपर आपको बाजू को कट कर लेना है, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं, जितना लंबा स्लीव बनाना है पेपर पर कट कर लें और उस पर बॉर्डर को रख करके उतने पेपर को नीचे से कट करके निकाल दें। तो मैं साढ़े नौ इंच में यहाँ पे बाजू को रेडी करने वाली हूँ। तो यहाँ पे चढ़ाते हुए रखी हूँ, तो साढ़े दस इंच पे इसकी हम लंबाई ले लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, साढ़े सात इंच लंबाई में हम पेपर पर बाजू को कट कर लिए हैं। चौड़ाई इसका हम साढ़े आठ इंच लिए क्योंकि चौंतीस साइज चेस्ट का ब्लाउज का बाजू है। नीचे से मार्जिन के साथ मोहरी साढ़े सात इंच लिए हैं। तो देखिए इसी तरह से आपको ना जितना चौड़ा आपका अगर बॉर्डर का चौड़ाई ज्यादा है ना, तो आप यहाँ पे पेपर के ऊपर एक इंच कम स्लीव को कट कीजिएगा। साढ़े तीन इंच पर हम स्लीव को डाउन किए हैं। जैसे नॉर्मल स्लीव की कटिंग करते हैं ना, उसी हिसाब से आपको कट कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे हम चारकोर कपड़ा लिए हैं। कपड़ा को डबल फोल्ड करके यहाँ पे रखेंगे और डबल फोल्ड में ना कपड़े की जो चौड़ाई है ना, स्लीव के चौड़ाई के बराबर आना चाहिए कम से कम। और देखिए फ्रेंड्स, जो कपड़ा का लंबाई है ना, वो हमारा आधा इंच दोनों साइड से बड़ा होना चाहिए। जैसे कि साढ़े सात इंच में इसकी लंबाई है, तो कपड़े की जो लंबाई है हम साढ़े आठ इंच में लिए। तो इस तरह से आपको कपड़ा कभी भी आधा से एक इंच बढ़ा के लेना है जितने में आप पेपर पे स्लिप कट किए हो। अब सेंटर से ना दोनों साइड मार्क करेंगे, दो दो इंच पे मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पे दो दो इंच पे जितना आपका चौड़ाई में कपड़ा उस हिसाब से आप मार्क कर लें। साइड से आपको यहाँ पे देखिए इसको रख के चेक कर लेना है, इतना छोड़ते हुए हमें मार्किंग करनी है। अब दूसरे साइड भी ना एकदम सेम मार्क कर लेंगे दो दो इंच की दूरी पर। तो देखिए इस साइड भी हम पांच जगह मार्क करेंगे जितना उस साइड मार्क किए थे। दोनों साइड दो दो इंच पे मार्किंग करने के बाद से ना अब यहाँ से प्लेटें लगाएंगे। तो जो सेंटर में हम कट लगाए हैं ना, उसी के ऊपर प्लेट को रखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम एक दूसरे के ऊपर नीचे की साइड एकदम एक दूसरे के ऊपर प्लेटें डालनी है हमें। ऊपर की साइड आधा इंच के गैपिंग पर फैलाव देंगे जब ऊपर के साइड सेट करेंगे तो। तो यहाँ पे देखिए पांच चुन्नट यहाँ पे हम सेट कर लिए हैं, एक दूसरे के ऊपर ही किए हैं। नीचे की साइड आपको गैपिंग नहीं देनी है। अब यहाँ से हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो एक साइड की जो चुन्नट है सेट हो गई है। अब दूसरे साइड का सेम आइडिया से ना जो दो दो इंच पे हम मार्क किए थे वहीं से कपड़े को उठाएंगे और यहाँ पे सेट कर लेंगे। तो देखिए ऊपर की साइड का भी जो प्लेट है ना, उसको आपको अच्छे से सेट करते जाना है एक ही साथ में। अब देखिए फ्रेंड्स, उस साइड भी आपको पांच प्लेट ही डालना है, दोनों साइड बराबर बराबर करके इसको स्टिच कर लेंगे।
तो देखिए दोनों साइड हमारा प्लेट रेडी हो गया है और अब हम ऊपर की साइड इसमें अच्छे से आधा आधा इंच की दूरी पर सेट करेंगे। तो देखिए सेंटर मार्किंग है, जहाँ मैं मार्क कर रही हूँ, बिल्कुल बीचों बीच में पहले मार्किंग कर लेंगे। और यहाँ से एक एक चाप की दूरी पर, देखिए एक चाप की दूरी पर पहला प्लेट सेट करना है और बाकी का आपको आधा आधा इंच के गैपिंग पर इस तरह से सेट कर लेना है। तो जितना प्लेट हम नीचे के साइड लगाए ना, उतना ऊपर के साइड भी हमारा आना चाहिए। इस तरह से हाथ से आपको अच्छे से फिनिशिंग देते हुए पूरे चुन्नट को सेट कर लेना है। तो एक साइड का हम सेट कर लिए, सेम आइडिया से दूसरे साइड भी ना करेंगे। तो उस साइड का प्लेट का मुंह देखिए बिल्कुल आमने सामने होना चाहिए और सेंटर से एक चाप की दूरी पर इसमें भी गैपिंग होनी चाहिए। देखिए सेंटर मार्किंग से उतना दूरी पर आपको प्लेट को सेट करते जाना है। तो दूसरी साइड भी हम पांच प्लेटें डाल लेंगे। तो देखिए दोनों साइड प्लेट एकदम बराबर से डालना है आपको। अब यहाँ पे स्टिच कर लेंगे इसको। इसको स्टिच करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब आपको करना क्या है, यहाँ पे जो हम पेपर पर स्लिप कट किए ना, बस उसको लेना है और दोनों साइड से इसका सेंटर पर कट लगा देना। देखिए सेंटर मार्किंग कर लेना है। देखिए इस तरह से दोनों साइड सेंटर पर कट लगाने के बाद से नीचे से जो बाजू का सेंटर है वहां पे मिला लेंगे और ऊपर के साइड भी जो इसका सेंटर है वहां पे मिला करके चारों तरफ से पिन से इसको सेट कर लेंगे पहले। बहुत ही सिंपल तरीका है, अगर इस तरीके से आप बनाते हो तो बाजू की जो फिटिंग होती है और आपकी फ्रिल होती है एकदम अच्छे से सेट होती है। अब यहाँ पे आप किसी भी साइड पेपर को रख सकते हैं, सीधे साइड या फिर उल्टे साइड, किसी भी साइड आपको रख के दोनों का सेंटर मार्किंग का बस आपको ध्यान देना है और पेपर के किनारे पर सिलाई लगा करके इसको अटैच कर लेना है। तो देखिए कुछ इस तरह से पूरा सेफ आएगा हमारा। और जिस तरह से कवर हो कपड़ा उसी हिसाब से आपको पेपर के ऊपर बस सिलाई लगाना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पेपर के चारों तरफ हम सिलाई लगा लिए हैं और अब आपको करना क्या है, यहाँ से कट कर लेना है। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा है ना पेपर के बाद उसको कट कर लेना है। तो पेपर के ऊपर ही स्लीव कट करते टाइम आपको मार्जिन भी ले लेना है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है।
जो आर्म होल के साइड जो मार्जिन लेते हैं, नीचे के साइड मोहरी पर मार्जिन लेते हैं, मार्जिन आपको पेपर के ऊपर ही ले लेना है। और यहाँ से एकदम पेपर के बराबर से स्लीव हम कट कर लिए हैं। अब देखिए यहाँ से पेपर को हटाएँगे और पेपर को हटाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से जो फ्रिल है सेट हो गया है और हमारा बाजू का सेफ भी बहुत बढ़िया आया है। इस तरह से देखिए पूरे पेपर को रिमूव कर लेंगे यहाँ से और अब हम बॉर्डर को ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पे बॉर्डर के इस साइड ना हम पाइपिंग लगाएँगे। अगर आपके बॉर्डर के दोनों साइड धारी दिया हुआ है तो आप बहुत ही इजीली ज्वाइंट कर सकते हैं ऐसे भी। देखिए एक इंच चौड़ा उरेबी पट्टी लिए हैं और इसको एक साइड से फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। और स्टिच करने के बाद से यहाँ पे बॉर्डर के सीधे साइड रखेंगे। एकदम कॉर्नर से एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए इस पट्टी को स्टिच कर लेंगे। यहाँ पर अब सीधा में पाइपिंग बनाना है तो अपने चॉइस के हिसाब से सीधा या फिर तिरछा दोनों तरह का पट्टी यहाँ पे ले सकते हैं। अब देखिए इसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और पाइपिंग का सेफ दे देंगे। तो आप अपने ब्लाउज के मैचिंग के हिसाब से कंट्रास्ट कलर में पाइपिंग यहाँ पे लगा सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से पूरे पट्टी में पाइपिंग सेट करेंगे। और अब जो पाइपिंग वाला पार्ट है ना ऊपर के साइड रखेंगे। अब यहाँ से ना इसके ऊपर आधा इंच चढ़ाते हुए बॉर्डर को स्टिच कर लेंगे। और ये वाला स्लीव मैं अस्तर के साथ आपको बनाना बताऊँगी। इस तरह से देखिए, यहाँ का जो कॉर्नर बना है ना दोनों साइड से, जहाँ पे आप नीचे वाला प्लेट लगाए वहाँ पे ध्यान देना है कि ज़्यादा ऊपर तक बॉर्डर नहीं चढ़ना चाहिए। यहाँ पे बॉर्डर ज्वाइंट हो गया। बॉर्डर ज्वाइंट करने के बाद से साइड से जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है ना उसको यहाँ से कट कर लेंगे। और कट करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे कॉटन का यानी अस्तर वाला कपड़ा लेंगे और बाजू से थोड़ा सा बढ़ा करके इसको आपको कट करना है। देखिए इस तरह से सीधे साइड से नहीं इसको स्टिच करके अंदर के साइड पलट लेंगे। अब देखिए इसको बाहर की साइड पलटेंगे और एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर। और अब देखिए फ्रेंड्स इसको अंदर के साइड फोल्ड करेंगे। अंदर के साइड फोल्ड करने के बाद से ना फ्रेंड्स देखिए इसके बॉर्डर पर पोटली लगाएँगे। तो यहाँ पे ढाई इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा ले लेंगे और यहाँ पे कॉटन थोड़ा सा लेंगे यानी रुई लेंगे और उसमें गोलाई देते हुए बिल्कुल सेंटर में रखेंगे। और यहाँ पे जिस कलर का आप पोटली बना रहे हो उससे मैचिंग धागा लेना है, अलग कलर का धागा नहीं लेना है।
यहाँ पे हाथ से गोलाई देते हुए धागे से टक कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि एक पोटली हमारा बन गया है। सेम इसी तरह से दूसरा पोटली भी आपको रेडी कर लेना है, बाकी सारे पोटली को भी रेडी करना है। और यहाँ पे साइड से दो से ढाई इंच मैं छोड़ दे रही हूँ मार्जिन के लिए और ढाई इंच की दूरी से यहाँ पे पोटली लगाना स्टार्ट करेंगे मोहरी पर। तो देखिए फ्रेंड्स, पोटली लगाने से ना जो बाजू का मोहरी है ना उसका लुक बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे एक एक इंच का गैपिंग मैं दे रही हूँ। एक बाजू की मोहरी पर ग्यारह से बारह पोटली में लगा रही हूँ। आप अपने पसंद के हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से लास्ट तक हम पोटली को सेट कर लिए और इस साइड भी आपको ढाई से तीन इंच छोड़ देना है बिल्कुल सीधे में। और अब देखिए चारों तरफ़ कॉर्नर पर सिलाई लगा करके इसको अस्तर के साथ हम सेट कर लेंगे। यहाँ पर अस्तर अटैच करने से एक फ़ायदा होता है फ्रेंड्स, बाजू ज्वाइंट करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होता है और धागा निकलने का भी यानी धाग, बाजू का फंसकने का भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए अस्तर हम सेट कर लिए हैं। अस्तर को सेट करने के बाद से ना अंदर का साइड का जो पोटली का मार्जिन वाला कपड़ा है ना, पहनने के बाद से पलट सकता है, इसलिए ना एक चाप के दूरी पर एक और सिलाई लगा लेंगे ताकि जो पोटली का अंदर का मार्जिन है ना अच्छे से कवर हो जाए। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद से ना जो ज़्यादा कपड़ा दिख रहा है ना इसको यहाँ से कट करके निकाल लेंगे। और अब देखिए यहाँ पे पोटली हमारा अच्छे से रेडी हो गया। बॉर्डर का बचा हुआ कपड़ा है उससे बटन बनाएँगे। तो यहाँ पे डेढ़ इंच लंबाई चौड़ाई में मैं कपड़ा ली हूँ। चारों तरफ़ से कपड़े को फोल्ड करेंगे और बिल्कुल बीच में बटन को रखेंगे। यहाँ पे चार तरह धागे के साथ बटन को बनाना है आपको। चारों तरफ़ से कपड़े को खींचेंगे बिल्कुल सेंटर में और इसको खींचते हुए बटन का सेप दे देंगे। जहाँ भी आपको कोना दिखे ना वहाँ से आपको अच्छे से कपड़े को खींचना है। तो जो बॉर्डर होता है ना कपड़ा वो थोड़ा सा हार्ड होता है, उसका बटन बनाने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। अगर आप सॉफ्ट कपड़े का बटन, नॉर्मली कपड़े का बटन बनाए तो बहुत ही ईजिली बन जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना चारों तरफ़ से जो भी कोना बना है ना कपड़े को खींचते हुए गोलाई दे दिए हैं और यहाँ पे हमारा बटन बन के रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में बटन को टक कर लेंगे।
तो देखिए आपको ना यहाँ से चार से पाँच बार रिपीट करके अच्छे से इसे सेट करना है ताकि पहनने के बाद से ना खुले ना। यहाँ पे ना अगर इसके फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट दोनों का वीडियो आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। अगर आप देखना चाहते हैं, फ्रंट पार्ट में भी मैंने प्रिंसेस कट बनाया हुआ है। इसका बैक का पार्ट का जो डिज़ाइन है बहुत ही फैंसी डिज़ाइन है, तो आप उसे देख सकते हैं। स्क्रीन पे जो एंड में वीडियो आएगा, फ्रंट और बैक दोनों का वीडियो आपको मिल जाएगा वहाँ पे। देखिए दूसरा बाजू भी सेम आइडिया से रेडी करेंगे। फाइनल लुक आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें।